Hello friends, welcome back to my channel pratibha bagiya। और आज मैं बताने वाली हूँ कि आप सब्जियों के और फलों के छिलके अपने गार्डन में डायरेक्ट कैसे यूज़ कर सकते हैं और मैं कैसे यूज़ करती हूँ। आज मैं दो तरीका बताने वाली हूँ कि आप इसको कैसे अपने गार्डन में इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। और पहले तो मैं ये बता दूँ कि मेरे गार्डन में मैं अपने जो किचनवेस्ट होते हैं और गार्डन वेस्ट होते हैं, बस वही यूज़ करती हूँ। कोई केमिकल वगैरह नहीं यूज़ करती या फिर कोई मार्केट की खाद नहीं यूज़ करती हूँ। जो कुछ भी मेरे वेस्ट होता है वही सब कुछ मैं यूज़ करती हूँ। और चाहे वो पॉट के रूप में हो या खाद के रूप में हो और लिक्विड खाद भी बनाना हो, तो सभी को मैं वेस्ट चीज़ों से ही बनाती हूँ। और मेरे गार्डन में आप देखेंगे मैं बहुत अच्छी सब्जियाँ भी हार्वेस्ट कर लेती हूँ। खुशी देता है आपको, क्योंकि आप अपने ही हाथों से उसे उगाते हैं और अपने सामने बढ़ता हुआ जब देखते हैं तो उसकी अलग ही खुशी होती है। और जो कुछ भी मिलता है वो बिल्कुल फ्रेश होता है, ऑर्गेनिक होता है। उसको हम जानते हैं कि हमने क्या कुछ इसमें यूज़ किया है इसके इसको उगाने के लिए, क्योंकि हम सब कुछ ऑर्गेनिक करते हैं, कोई केमिकल नहीं यूज़ करते हैं। लेकिन जो भी हमको मिलता है वो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी, उसका स्वाद ही कुछ अलग होता है। और जो केमिकल द्वारा और बाज़ार से जो कुछ भी हम ले आते हैं उसका टेस्ट और आप अपने गार्डन में जो कुछ भी सब्जियां उगाते हैं उसका टेस्ट आप जब इसको लगाएंगे, इसको यूज़ करेंगे, तब आप समझ पाएंगे। और इस तरह से कचरे का यूज़ करके हम अपने लिए फ्रेश सब्जियां जब उगा लेते हैं तो उसकी अलग ही खुशी मिलती है। और इस तरह से हमें करना भी चाहिए, क्योंकि जो कुछ भी इतना केमिकल यूज़ हो रहा है उससे थोड़ा तो ज़रूर बचा जा सकता है और अपने मन को, मस्तिष्क को बहुत अच्छी शांति दे सकते हैं। हमको कहीं और टहलने घूमने नहीं जाना है, अपने ही छत पे आए और ग्रीनरी देख के बहुत सुकून मिलता है। तो चलिए मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि मैं ये फल के और सब्जियों के छिलके अपने पॉट में कैसे यूज़ करती हूँ। आप मेरी रेगुलर व्यूअर्स होंगे तो जानते होंगे कि मैं गा-, गार्डन वेस्ट और किचनवेस्ट का कैसे यूज़ करती हूँ। और अगर जो लोग नए होंगे वो मेरी पुराने वीडियोस में जाके देखेंगे तो उन्हें सब कुछ बहुत अच्छा लगेगा अगर वो वीडियोस को देखेंगे, और तब उनको समझ में आएगा कि मैं गार्डन वेस्ट और किचनवेस्ट का कितना अच्छे से यूज़ कर लेती हूँ। बिल्कुल जो कुछ भी आप के पास कचरा है उसको कुछ भी ना फेंकें। ऑर्गेनिक मटेरियल तो बिल्कुल नहीं, जैसे पेपर, गत्ते, ये सब कुछ आप अपने पॉट में यूज़ कर सकते हैं। और जैसे आप ये देख रहे होंगे, ये मैं कंटेनर भर रही हूँ और इसमें मैंने गार्डन सॉइल और जो पत्तियाँ, सूखी पत्तियाँ वगैरह हैं और गार्डन वेस्ट वगैरह हैं, जो कुछ भी मैं कटाई छटाई अपने गार्डन में करती हूँ, वो सारा कुछ इसमें डालती जा रही हूँ और जो किचन वेस्ट वगैरह निकलता है वो भी डालती हूँ। और इस तरह से देखिए जो फल वगैरह के छिलके हैं, इनको भी मैं गार्डन में इसी तरह से यूज़ कर लेती हूँ और इसको मैं एक तरह से और भी यूज़ करती हूँ। अभी मैं उसको भी चलिए यूज़ करके दिखाती हूँ आपको। और इस तरह से आप जब इसमें अधिक मिट्टी के साथ इसको डालेंगे तो ये बहुत जल्दी डीकम्पोज होगा और जब डीकम्पोज होगा तो बहुत ही अच्छा सा खाद बनेगा और इसमें जो कुछ भी लिक्विड निकलेगा, ये मिट्टी जो है वो उस लिक्विड को सोख के और मिट्टी को भी पावरफुल बनाती है। और अगर आप चाहें तो इन छिलकों को और छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने काटा नहीं है। आप छोटा कर देंगे तो जल्दी ही डिकम्पोज हो जाएगा। और जब ज़्यादा मिट्टी के साथ कूड़ा कचरा रहता है तो वो बहुत जल्दी डिकम्पोज होता है। और अगर हम इसको कंपोस्ट बिन में डालते हैं तो उसमें केवल यही सब कुछ कूड़ा कचरा ही होता है और थोड़ी बहुत मिट्टी होती है तो उसमें डिकम्पोज होने में समय लगता है। तो इस तरह से मैं कंपोस्ट बिन में भी डालती हूँ, लेकिन जब मेरे पॉट्स वगैरह नहीं रहते हैं, मुझे नहीं भरना रहता है, तब मैं कंपोस्ट बिन में डालती हूँ। नहीं तो फिर मैं ऐसे ही डायरेक्ट अपने पॉट्स में यूज़ कर लेती हूँ। और अब इसके ऊपर से मिट्टी डाल दूँगी थोड़ी, राख, हल्दी चाय की सूखी पत्ती वगैरह भी यूज़ करती हूँ मैं अपने गार्डन में। तो वो सब कुछ का लेयरिंग करती रहती हूँ। अब मैंने इसमें डाल दिया है, इसके ऊपर से थोड़ी मिट्टी ला के डालती हूँ। फिर उसके बाद मैं बताती हूँ कि मैं इन बचे हुए छिलकों का क्या करने वाली हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने थोड़ी सी मिट्टी लाई है और ये राख ले आई हूँ मैं। और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं राख और मिट्टी डाल रही हूँ इन वेस्ट के ऊपर तो आपको भी वही डालना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं बस राख मेरे पास थी तो मैं ले आई हूँ। पहले थोड़ी सी राख डाल दूँगी इनके ऊपर और इससे बहुत अच्छे से डीकम्पोज होगा और इस तरह से फंगस वगैरह भी नहीं लगेगा। और ये देखिए थोड़ी जो मिट्टी ले आई हूँ, इसको भी मैं इसके ऊपर डाल दूँगी और इस तरह से मैं ढकती रहती हूँ, जो कुछ भी कूड़ा कचरा ले आती हूँ। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पास खाली पॉट है तो भरने में ही केवल कूड़े कचरे का यूज़ करें। आप उसको जो कोई भी आपका खाली कंटेनर हो, जिसको आपने कुछ दिन पहले खाली किया हो, उसको फिर से पौधे वगैरह लगाने के लिए रेडी करना है तो आप चाहें तो उस पॉट में खाद वगैरह डालने की बजाय आप पहले किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट वगैरह मिट्टी खोद के अंदर डाल के कुछ दिन के लिए छोड़ सकते हैं और फिर उसके बाद आप उसमें पौधे लगा सकते हैं बहुत आसान से। चलिए जो कुछ भी बचा हुआ फल का छिलका है उसके, उसको यूज़ करते हैं। कैसे मैं दूसरी तरह से यूज़ करती हूँ, चलिए मैं दिखा देती हूँ।
तो देखिए दोस्तों, ये बचा हुआ जो वेस्ट है इसको मैं, ये देखिए मैंने पानी रखा हुआ है, आधी बाल्टी पानी है और इसमें मैं अपना ये जो कुछ भी किचन वेस्ट वगैरह है, इसको इसमें भिगा दूँगी और मैं तो अब तो गर्मी का दिन आ गया है तो तीन से चार दिन में, पाँच दिन में आप फिर उसके बाद इस पानी को यूज़ कर सकते हैं। और जितना पानी है उससे दस गुना पानी में मिला के आप इससे पौधों को दे सकते हैं और बहुत अच्छी लिक्विड खाद बन जाता है ये। और जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे बाल्टी में, यहाँ पे मैंने भिगा के रखा हुआ है। यहाँ पे फल के छिलके जैसे केला, सेब वगैरह कुछ भी है, जो कुछ भी वेस्ट रहता है, छिलके वगैरह हैं, नहीं है तो जो कुछ भी सड़ गल गया है उसको मैं ला के इसमें डाल देती हूँ और इस पानी को मैं दस गुना पानी में मिला के तब पौधों को देती हूँ। आप इस पानी को चाहें तो छान के यूज़ कर सकते हैं और या तो फिर इस पानी को बस ऐसे ही डायरेक्ट डिब्बे से निकाल के और उसको दस गुना पानी में मिला के आप पौधों में दे सकते हैं। तो मैं इस पानी को पहले डिब्बे से निकाल लूँगी, एक डिब्बा पानी निकाल लूँगी, फिर उसके बाद मैं इसको और सादे पानी में मिला के इस डिब्बे को अब मैं भर दूँगी इतने ही पानी से, क्योंकि इसमें पूरा भरपूर मात्रा में बहुत इसमें फल के छिलके सेब, केला, बहुत सारे केले सड़े हुए थे और लहसुन प्याज के छिलके, इन सबों को मैंने इसमें मिक्स करके भिगो के रखा हुआ है। और इसको मैं ऐसे ही तीन चार बैच बना के मैं अपने पूरे गार्डन में डालूँगी और मेरा गार्डन थोड़ा ज़्यादा ही पॉट्स हैं, इसलिए मुझे चार से पाँच बैच बनाना पड़ेगा इसको। फिर उसके बाद मैं इसमें ये यूज़ कर सकती हूँ। इस तरह से मैं अपने डायरेक्ट सभी पौधों में यूज़ कर लूँगी इसको। और ये बहुत ही अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र है और सारे के सारे पौधों में मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो इस तरह से सभी पॉट्स में इनको यूज़ करें और देखें कि बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और मैं ऐसे ही अपने गार्डन में रिज़ल्ट लेती रहती हूँ। और आप ये देख रहे होंगे फल से पूरा बैगन से भरा हुआ है ये पौधा मेरा। और मैं ऐसे ही लिक्विड वगैरह यूज़ करती हूँ और कोई मार्केट से खाद वगैरह नहीं यूज़ करती। और ये जो लिक्विड है इसको यूज़ करने से पहले आप देख लें कि आपके गमले की मिट्टी बहुत ही सूखी नहीं होनी चाहिए, ना ही बहुत गीली होनी चाहिए, बहुत हल्का सा मॉइस्चर होना चाहिए आपके पॉट्स में। जैसे कि अगर आपने सुबह पानी दे दिया है तो शाम को इस लिक्विड को दीजिए, और या तो शाम को दे दिया है तो सुबह इस लिक्विड को दे दीजिए। और इस तरह से बहुत ही सूखे में नहीं देना है। और इस तरह से जब हम लिक्विड खाद वगैरह देते हैं अपने पौधों को तो पौधे डायरेक्ट उनको रूट्स से ले लेते हैं और बहुत जल्दी इनसे असर दिखने लगता है जब हम इस तरह से लिक्विड खाद वगैरह का यूज़ करते हैं तो।
और इसी तरह से मैं बराबर अपने पॉट्स वगैरह में यूज़ करती रहती हूँ और लिक्विड खाद को, और कोई ठोस खाद वगैरह नहीं देती हूँ, बस मिट्टी बनाते हुए जो गोबर की खाद मिला देती हूँ, बस वही यूज़ करती हूँ। ना ही वर्मी कंपोस्ट और ना ही कोई और खाद वगैरह, जो कुछ भी वेस्ट है बस उन्हीं चीज़ों का यूज़ करती हूँ। गार्डन से जो कुछ भी पत्तियाँ वगैरह मिल जाती हैं उनको जो भी पॉट वगैरह मैं भरती हूँ उनमें यूज़ करती हूँ, नीचे मिट्टी में दबा देती हूँ और उन्हीं की सहायता से मेरे जो गार्डन के इतने बड़े बड़े से पॉट्स हैं उनको मैं भर लेती हूँ बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम मिट्टी में भरा जाता है और इस तरह से बिना कीड़ा बिना बदबू के खाद भी तैयार होती है, बिना इंतज़ार के खाद तैयार हो जाती है और मिट्टी भी काफ़ी रिच हो जाती है। और मिट्टी को कोई अलग से खाद वगैरह देने की ज़रूरत ही नहीं है। जब तक आपकी फसल पूरी कटेगी तब तक ये जो भी कुछ आपने वेस्ट डाला हुआ है सब बहुत अच्छे से डिकम्पोज हो जाएगा और एक अच्छी न्यूट्रिशन वैल्यू वाली मिट्टी बनेगी और काफ़ी हल्की, पोरस और बहुत ही रिच मिट्टी बनती है। और मैं अपने गार्डन में ऐसे ही वेस्ट चीज़ों का यूज़ कर लेती हूँ और उन्हीं से मेरे गार्डन में इतने फ्रूटिंग होती रहती है। और चलिए, आज की वीडियो कैसी लगी, उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियोस, मेरी जानकारी, मेरे ट्रिक्स टिप्स कैसे लगते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.